दोस्तों, भले ही kkr की टीम को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन rinku singh ने अपनी बेहतरीन पारी से सभी का दिल जीत लिया। rinku singh ने 15 गेंदों पर 2 चौकों और 4 छक्कों सहित कुल 40 रनों की पारी खेली। एक समय ऐसा लगा कि रिंकू kkr को जीत दिला देंगे, लेकिन आखिरी ओवर में evin lewis ने उनका एक कमाल का कैच लेकर उनकी यादगार पारी का अंत कर दिया। आउट होने के बाद रिंकू थोड़े निराश भी दिखे और जब kkr को 2 रन से हार का सामना करना पड़ा तो उनके आंखों में आंसू थे। वहीं उनके दोस्त नीतीश राणा उन्हें सांत्वना देते हुए दिखाई दिए। आपको बता दें दोस्तों कि आखिरी गेंद पर kkr को 3 रन की दरकार थी। उमेश यादव ने स्टोइनिस की आखिरी गेंद का सामना किया, लेकिन गेंदबाज ने सही लाइन के साथ यॉर्कर फेंकी, जिसे खेलने से उमेश मिस कर गए और बोल्ड हो गए। और इसके साथ ही kkr को 2 रनों से हार का सामना करना पड़ा और वहीं kkr का सफर समाप्त हो गया। तो दोस्तों, kkr vs lucknow match में किसका परफॉर्मेंस आपको सबसे बेहतरीन लगा? अपने जवाब कमेंट बॉक्स में दे और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके।